अचानकमार टाइगर रिजर्व के क्षेत्र के व्यवस्थापित ग्रामीणों की समस्या को प्राथमिकता एवं संवेदनशीलता के साथ निराकृत करने के निर्देश। बालिका आश्रम एवं छात्रावासों का होगा अचौक निरीक्षण। संचालन में लापरवाही पाए जाने पर होगी कड़ी कार्रवाई। कलेक्टर अजीत वसंत ने जिला कलेक्ट्रेट स्थित मनियारी सभा कक्ष में साप्ताहिक समय सीमा की बैठक ली। बैठक में उन्होंने जिले के विकास और निर्माण कार्यों की प्रगति की विस्तार पूर्वक समीक्षा की और संबंधितों को आवश्यक निर्देश दिए। बैठक में कलेक्टर वसंत ने कहा कि शासन द्वारा अचानकमार टाइगर रिजर्व क्षेत्र के अंतर्गत जिले के ग्राम जल्दा, समार धसान, बहाहुड, बोकरा, कछार और बाकल को व्यवस्थापित किया गया है। उन्होंने विस्थापित इन गांवों में ग्रामीणों को उपलब्ध मूलभूत सुविधाओं यानी पानी, बिजली, सड़क, स्वास्थ्य आदि के संबंध में जानकारी प्राप्त की और व्यवस्थापित ग्रामीणों की समस्या को प्राथमिकता एवं संवेदनशीलता के साथ निराकृत करने के निर्देश दिए। इसी तरह उन्होंने आदिवासी विकास विभाग द्वारा संचालित बालक एवं बालिका आश्रम तथा छात्रावासों में उपलब्ध सुविधाओं और सुरक्षा के संबंध में भी की गई व्यवस्था की जानकारी प्राप्त की। उन्होंने कहा कि बालिका आश्रम और छात्रावासों का अचौक निरीक्षण किया जाएगा। बालिका आश्रम तथा छात्रावासों के संचालन में लापरवाही पाए जाने पर संबंधितों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बालिका आश्रम तथा छात्रावासों के अचौक निरीक्षण के लिए जिला स्तरीय महिला अधिकारी को नामांकित करने और तीन दिवस के भीतर रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए आदिवासी विकास विभाग के सहायक आयुक्त को निर्देश दिए। बैठक में कलेक्टर वसंत ने स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा करते हुए कहा कि आम लोगों को गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य उपलब्ध कराने के लिए स्वास्थ्य केंद्रों का संचालन किया जा रहा है। स्वास्थ्य केंद्रों के संचालन में किसी भी प्रकार के लापरवाही और उदासीनता क्षम्य नहीं होगी। इस संबंध में उन्होंने मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर त्रिलोकीनाथ महिलांगेश्वर को कड़े और सख्त निर्देश दिए। उन्होंने नगरीय क्षेत्रों में प्रधानमंत्री आवास योजना के संबंध में जानकारी प्राप्त की। उन्होंने कहा कि नगरीय क्षेत्रों में एक एक इंच भूमि का बड़ा महत्व होता है। इस हेतु नगरीय क्षेत्रों की भूमि पर अतिक्रमण बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस संबंध में उन्होंने राजस्व विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए। मुंगेली से प्रीतम दिवाकर, chhattisgarh vision tv.